नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है शरदकालीन गन्ने की, यानी कि मानसून गन्ने की जो बुआई है वो हमें किस डेट तक करनी चाहिए, क्योंकि किसान भाई पिछले लगभग एक से लेकर दो महीने से गन्ने की बुआई जो है लगातार कर रहे हैं। अब कमेंट देखने को ये मिल रहा है कि हम आगे कब तक गन्ने की बुआई कर सकते हैं, और जब गन्ने की बुआई आप जितनी लेट करेंगे उतनी किसान भाइयों इस समय पर जो ठंड है वो धीरे धीरे बढ़ रही है, जिससे जो आपकी अंकुरण है गन्ने का वो अच्छी तरीके से नहीं हो पाएगा। तो एक तो मैं आपको बताऊंगा किस समय तक आपको इसकी बुआई करनी है, दूसरा इस समय पर ऐसे कौन-कौन से खाद हैं जिनका उपयोग करके आप अपने गन्ने के अंकुरण को बढ़ा सकते हैं, यानी कि जो गन्ने का अंकुरण है, गन्ने का जो जमाव है वो यदि अच्छे से होगा तभी किसानों की शानदार टिलरिंग होगी और तभी आपको शानदार पैदावार देखने को मिलेगी। तो दोनों बातें एक ही वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं, वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको एक सही और शानदार जानकारी मिल सके। आपको मेरी ये जानकारियां कैसी लग रही है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, जिससे कि मैं आगे भी आपके लिए और भी शानदार शानदार वीडियो बना करके ला सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं जो गन्ने की मानसूनी बुआई है वो किसान भाई लगभग किसान भाई अगस्त महीने से चालू कर देते हैं, अगस्त सितंबर, और अब जो है किसान भाइयों अक्टूबर का महीना चालू हो गया है और लगभग ये किसान भाइयों मध्यम महीना जो हमारा ये निकल भी चुका है। तो अब किसान भाइयों जो इसकी अंतिम बुआई आपको करनी है वो आप 25 अक्टूबर के बाद गन्ने की बुआई बिल्कुल भी ना करें। 25 अक्टूबर तक यदि आप गन्ने की बुआई करते हैं तो इस समय तक जो गर्मी है वो नॉर्मली बनी रहे, बनी रहती है और इसके बाद किसान में जो ठंड है वो लगातार बढ़ती रहेगी। यानी कुल मिलाकर के यदि आज की डेट की बात की जाए तो आज भी जो ठंडक है वो थोड़ी सी बढ़ चुकी है, लेकिन हम अंतिम जो बुआई करेंगे गन्ने की वो 25 अक्टूबर के बाद गलती से भी आपको शरदकालीन गन्ने की या मानसूनी गन्ने की बुआई नहीं करनी है, क्योंकि जितनी ज़्यादा ठंड बढ़ती रहेगी हमारा जो जमाव होगा उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है और जमाव अच्छा नहीं होगा। गन्ने की जो हमारी पत्तियां हैं, जो हमारी आंख है वो काली पड़ जाएगी और हमारी पैदावार में काफ़ी कमी है किसान भाइयों देखने को मिलेगी। तो ये बात तो हो जाती है बुआई की। अब बात करते हैं जो किसान भाई इस समय पर बुआई कर रहे हैं या 25 अक्टूबर तक जो किसान भाई बुआई करेंगे तो कौन-कौन से खाद की कितनी कितनी मात्रा डालनी है जिससे कि जो जमाव है वो पहले से कुछ बेहतर हो सके और जितना ज़्यादा अच्छा हमारा जमाव होगा उतनी अच्छी पैदावार हमें निकाल कर देगी, ये हमारा गन्ना देगा। तो यहाँ पर जो आपको डीएपी खाद लेना है, डीएपी खाद की मात्रा किसान भाई यहाँ पर लगभग 50 से लेकर 60 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से किसान भाइयों गन्ने की बुआई के अंदर इस समय पर आपको डालनी चाहिए। दूसरे खाद के रूप में यहाँ पर आपको यूरिया लेना है और यूरिया की जो मात्रा आप लेंगे वो लेंगे लगभग 20 से लेके 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, इससे ऊपर की मात्रा बिल्कुल भी आपको नहीं लेनी है। तीसरे खाद के रूप में किसान भाइयों आप यहाँ पर ले सकते हैं सल्फर, जो हमारी सल्फर 80% में आपको देखने को मिल जाती है। इस सल्फर की मात्रा आप 3 से लेकर 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से गन्ने की बुआई के समय पर आपको डालनी चाहिए। साथ में यहाँ पर आपको पोटास की मात्रा और लेनी है, जो म्यूरेट ऑफ पोटास आती है, इसकी मात्रा जो आप लेंगे वो लेंगे 20 से लेके 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इन सभी खादों को आपको किसान भाइयों अपने गन्ने की फसल के अंदर डालना है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कीटनाशक की, कि क्या गन्ने की बुआई जब हम इस समय पर कर रहे हैं तो किसी कीटनाशक का उपयोग करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो 100% आपको इस समय पर एक कीटनाशक का उपयोग करना है। अब बात करते हैं कीटनाशक कौन सा डाल सकते हैं। ये बजट पड़ता है आपकी जेब के ऊपर। यदि आपकी जेब में कोई दिक्कत नहीं है, आप अच्छी तरीके से खर्चा कर सकते हैं, तो किसान भाई जो हमारी इफ्को की सीरा साकी आती है, यानी कि फिप्रोनिल 40%, इमिडाक्लोप्रिड 40%, इन दोनों की मात्रा जो आती है इसे 200 ग्राम आपको ले लेना है और 200 ग्राम को लेकर के 400 लीटर पानी के अंदर मिक्स करके आपके जो एक एकड़ गन्ने की आप बुआई कर रहे हैं उसके गन्ने की जो पच्ची है, गन्ने के जो टुकड़े हैं, उनके ऊपर आप इसका स्प्रे कर दीजिए। ये बेस्ट रिजल्ट आपको निकाल करके देगा। और यदि आपका बजट ज़्यादा अच्छा नहीं है तो उस कंडीशन में किसान भाई यहाँ पर आप या तो जो रिजेंट हमारा आता है 0.3% में, या फिर आप कार्टेफ हाइड्रोक्लोराइड ले सकते हैं। दोनों में से कोई सा भी एक कीटनाशक लेते, ले सकते हैं। चाहे तो आप रिजेंट ले लीजिए या फिर आप कार्टेप ले लीजिए। दोनों की जो मात्रा लेंगे, यानी दोनों में से किसी एक की जो मात्रा आपको लेनी है वो लेनी है लगभग 6 से लेके 8 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। और इन्हें आप गन्ने की जो हमारा टुकड़ा था उसके ऊपर डाल सकते हैं, जिससे कि किसान भाइयों हमारा जो गन्ना होगा वो कीटों से बचा रहे। साथ में फंगस से बचने के लिए आप यहाँ पर थायोफिनेट मिथाइल जो हमारा आता है, जो 70% डब्ल्यू पी आपको देखने को मिलता है, इससे भी आपको बीज उपचारित करना चाहिए। और बीज उपचारित करने के बाद ही आप गन्ने की बुआई करेंगे तो गन्ने के अंदर ना फंगस का अटैक होगा, ना ही कीटों का अटैक होगा, और गन्ना शुरुआत से ही किसान भाइयों एक शानदार जर्मिनेशन, एक शानदार जमाव लेकर के चलेगा। तो इस तरीके से आप गन्ने की बुआई जो है 25 अक्टूबर तक करें और इन सभी खादों को आप मिक्स करके अपने गन्ने की बुआई के अंदर डाल सकते हैं, जिससे कि आपको एक शानदार और बेहतरीन पैदावार देखने को मिल जाएगी। उम्मीद है मेरी ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को जय हिंद, जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम।